देखते हैं दिल्ली में?
ये दिल्ली पुलिस तो केंद्रीय सरकार के ही अधीन आती है, केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन।
जी जी
और बीजेपी बताए कि ये बीजेपी के अधीन जहाँ की शासन प्रशासन पुलिस है, उस राज्य में ये अपराधी राज कायम हो रहा है। दूसरे प्रदेशों में जहाँ बीजेपी के राज्य नहीं है, विपक्ष की सरकार है, वहाँ तो बीजेपी खूब हाई तौबा मचाती है।
जी।
लेकिन जो बीजेपी, चाहे उत्तर प्रदेश हो चाहे दिल्ली में जो कल घटना घटी है, ये अत्यंत ही दुर्भाग्यपूर्ण है और दुखदाई है। और ये बीजेपी की केंद्र की सरकार को इसका जवाब देना चाहिए कि ये कौन सा राज, अपराधी राज और जंगल राज बीजेपी ने लाया है।
पंचायती इलेक्शंस हैं, वहाँ पे वायलेंस जो है, पॉलिटिकल वायलेंस, पॉलिटिकल लोगों की हत्या हो रही है। कल MOS हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट, उनकी भी गाड़ी पे पथराव किया गया। और ऐसे में राज्यपाल के जो कार्यकाल, जो क्रियाकलाप हैं, जो कार्य कर रहे हैं राज्यपाल, टीएमसी बता रही है कि बीजेपी से प्रेरित है, बीजेपी के वर्कर की तरह काम करते हैं राज्यपाल, हिंसा भड़काने की काम करते हैं।
देखिए, बंगाल में बीजेपी चाहती है कि हिंसा हो, जिससे बीजेपी अपना राजनीतिक रोटी सेके। चुनाव के समय से ही लगी हुई है। ममता दीदी बंगाल में उपद्रवियों पर, अपराधियों पर पूरी तरह से लगाम लगा चुकी है। और कोई भी अपराधी हो, चाहे उपद्रवी हो, कोई हिंसा फैलाएगा, उसमें शामिल होगा, उनके ऊपर कठोर कार्रवाई ममता दीदी कर रही है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि बंगाल में अराजकता हो, इसी तरह से उन्माद हो, फसाद हो, हिंसा हो, शांति व्यवस्था खत्म हो, जिसको लेकर के बीजेपी को राजनीति रोटी सेकने का वहाँ मौका मिले।
जी
इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अपराधियों पर ममता दीदी की सरकार ने पूरी तरह से लगाम लगाया है।
सर, तकरीबन 1.5 महीनों से हिंसा हो रही है और अब तो सेनाओं के ऊपर भी गोलियां चलाई जा रही है, सेनाओं की हत्या हो रही है, कैसे देखें?
देखिए, मणिपुर जल रहा है। आदरणीय गृह मंत्री जी वहाँ गए थे मणिपुर में। इसके बावजूद मणिपुर के जो हालात हैं वो बद से बदतर होते जा रहे हैं। लोगों की जानें जा रही है, लेकिन ये केंद्र की सरकार चैन की बंसी बजाकर सोई है। जिस तरह से हमारा मणिपुर का हाल है, क्या कर रही है केंद्र की सरकार, ये तो दिख ही रहा है। इसलिए मणिपुर की व्यवस्था, शासन व्यवस्था जो है, पूरी तरह से चौपट हो चुकी है। और वहाँ जिस तरह से हालात उत्पन्न हुए हैं, इसके लिए सीधे तौर पर बीजेपी जिम्मेवार है।
तो ऑपोजिशन के लीडर्स की मीटिंग है पटना में, ऐसे में समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव कह रहे हैं कि अगर विपक्षी पार्टियों की जो सबसे बड़ी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है, वो अगर हमारा सहयोग करे उत्तर प्रदेश में, तो बीजेपी को हम 80 सीटों पे हरा देंगे।
नहीं, देखिए, ये तो सही है कि जो 2024 की लड़ाई है वो बड़ी है और भाजपा मुक्त भारत बनाने का संकल्प सभी गैर भाजपा विपक्षी दलों ने लिया है। तो कांग्रेस पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर ड्राइविंग सीट पर रहती है, अगुवाई करती है।
जी।
कांग्रेस पार्टी के पास बहुत सारे राज्य हैं, पूरे देश में चुनाव लड़ती है, लेकिन क्षेत्रीय पार्टियां जिन जिन राज्यों में मजबूत हैं और सीधे बीजेपी से लड़ाई में हैं, उनकी अहमियत को कांग्रेस पार्टी को समझनी पड़ेगी। और ड्राइविंग सीट पर क्षेत्रीय पार्टियां ही वहां, चाहे बिहार हो, उत्तर प्रदेश हो, बंगाल हो, ऐसे राज्यों में, महाराष्ट्र हो, रहेंगी तो कांग्रेस पार्टी के लिए भी फायदा होगा। ये बात कांग्रेस पार्टी भी समझती है कि कांग्रेस पार्टी का प्रमुख विपक्षी दल में राष्ट्रीय स्तर पर योगदान है, तो क्षेत्रीय दलों के साथ कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से मिलकर 2024 के रन को जीतने के लिए तैयार है।
जी।
हम समझते हैं कांग्रेस भी इस बात से सहमत होगी।
सर, एक आखिरी कुछ दिन पहले नेहरू म्यूजियम का नाम बदल के प्रधानमंत्री म्यूजियम रखा गया। अब मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान जहां से चुनाव लड़ते हैं, वहां पे एक पार्क था नेहरू पार्क, उस पार्क का नाम बदल के उनके बेटे के नाम पे रख दिया गया है।
देखिए, नाम और इतिहास बदलने का काम ही बीजेपी कर रही है, काम की तो बात ही नहीं कर रही है। अब तो बीजेपी का ही नाम जनता ने बदल दिया है। बीजेपी का मतलब हो गया भागो जनता पकड़ेगी, इसलिए बीजेपी के पास सवालों का जवाब जनता का है नहीं, तो ये नेहरू जी के नाम बदल रहे हैं। नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी देश के जनता के दिलों में बसते हैं, इसलिए उनका नाम जनता के दिलों से वो नहीं मिटा पाएंगे।
जी। जी, धन्यवाद।